नमस्ति मैं निवीदिता निल्यम का एक साथी प्रकाश ब्रमविद्या मंदीर विनोबा आश्रम पौनार वर्धा से जो नदी बैती है उसके तट से बोल रहा हूं ये आपको विनोबा जी का आश्रम दिख रहा है मैं आधर्णिय वर्धा बेन देशाई जिनको हम प्यार से माई कहते हैं उनका परिचे इस लाइव टेली कास के पहले देना चाहता हूं प्रविनाबेन की शिक्षा मुंबई जैसे बड़े शहर में हुई उच्च शिक्षा प्रार्थ करने के बाद 25 वर्ष की आयू में घर छोड़कर विनोबा जी को समर्पित भुदान यात्रा में शामिल आठ वर्ष आशाम गोहाटी शरणिया आश्रम में साधना उनिस सो एकत्तर से विनोबा आश्रम पवनार वर्धा में वास्तव्य विनोबा जी द्वारा स्तापित गिताई मिशन की संस्तापक सदस्य सर्वध्म समन्वय को ध्यान में रखकर विज्ञान यूग में मानोधर्म की दृष्टी से गिता प्रचार कार्य में रत आचारकुल संगटन की पुर्वा द्यक्षा करीब तीस अध्यात्मिक पुस्तकें पुस्तिकाओं की लेखी का अनेक अप्रकाशित पुस्तके है आच सो युवा शिविरों के माध्यम से युवा जागूती एवं नेतृत्व गांधी विचार प्रशिशन के लिए युवा केंद्र निवेद्यदा दिल्यम की संचाली का माई मा नाम से सबको परिचित ज्यान प्रेम भक्ती और अस्कलित वक्तों की धनी मैं आदर्णिया माई से अनुरोद करता हूं कि वे अपना प्रवचन शुरू करे धन्यवाद जन संचार मंच के सभी संदस्यों को नमस्कार जन सरोकार मंच यह है हमारी श्रीमद भगवद गीता श्री कृष्ण भगवान ने अर्जुन को निमित्त बना करके पूरी दुनिया को बहुत बड़ा एक सनातन संदेश दिया है हम सब जानते हैं कि जो धर्मत 30,000-40,000 बरसों से हिंदुस्तान में प्रसलित किया गया है उस दर्म का कोई एक लिखने वाला नहीं है कोई एक मूर्ती नहीं है कोई एक ग्रंथ नहीं है हजारों लाखों रूर्शी मुनियों ने अपनी अंतरात्मा में भगवान का जो संदेश पाया उसको अलग-अलग तरह से विकसीद करके सामान्य मानाओ की पकड़ में लाके रखा है उस संदर्व में समझने की बात यह है कि एक ऐसा दर्म है कि जो मानता है कि मनुष्यानी सुष्टी नहीं बनाई है शुष्टी को बनाने वाला शुष्टी को बनाने वाला जो भी होगा वो चाहता है कि शुष्टी सनातन टक्तिकी रहे इसलिए शुष्टी के अंदर अनेक नियम अनेक गणित अनेक व्यवस्थाएं जिसका उलंगन कोई नहीं कर सकता है वैसे रचा गया है अदब्दानी वरुनस्य व्रतानी एक एक पानी के कण में एक एक लोहे के कण में एक एक बीज में अपनी अपनी सारी नियम व्यवस्था रख दी गई है और मनुश्य का धर्म है कि ये जो सुष्टी बनाई गई है उसके विज्ञान को समझ करके उसकी सनातनता को टिकाने के लिए मनुश्य जो करे उसका नाम धर्मा है धर्ती को धारण करे उसका नाम धर्म, जिस धर्ती पर मनुश्य रह रहा है, उस धर्ती को हमेशा टिकाय रखने के लिए धर्म की व्याख्या की गई है, और कृष्ण भगवान ने एक जगा कहा है, कि गीता श्रय अहम तिष्ठियामी, गीता में चोत्तमम ग्रुवम, गीता प्रकार से जो पूरी शुष्ची को धारण करने वाली श्रीमत भगवत गीता है, उसकी शरण में हम सब जा रहे हैं, आज के संदर्व में गीता के पास क्या है, वहाँ हम समझने की, सीखने की कोशिश करेंगे, गीता का पहला अध्या है, एक बहुत बड़ी बात हम सब के सामने रखता है, यह है कि जीवन में जब चैलेंजिस आती है, समस्याय आती है, ललकार आते हैं तब हमको उससे भाग के चला जाना चाहिए, कि उसका सामना करना चाहिए, सामना करना चाहिए कि उसका उल्लंगन करके आगे जाना चाहिए, और एक नया परिवर्तन का, नये पराक्रम का इतिहा से रशना चाहिए, यह प्रशना पहले अध्याय में अर्जुन के सामने रख लेकिन अर्जुन के पास एक व्यक्ति है जिसको फूछ सकता है कि मेरा तत्वग्यान मुझे जब साथ नहीं दे दिनिने लेने में तब मैं क्या करूं और यहां से उसने शिश्यत्व दूसरे अध्या में साथ में श्लोक में लिया है वहां से कृष्ण भगवान उसको कहना श लड़ना किस से लड़ना मनुष्यों से समाज से आधि व्याधि उपर तुम जिस यूग में जर्म लिये हो उसमें तुम्हारा धर्म क्या है तुम्हारा कर्तव यह क्या है उसको समझने के लिए अपनी अंतरात्मा से लड़ो क्योंकि अपनी अंतरात्मा दूसरा अध्याय कह रहा है कि भगवान के सिवा कोई नहीं है हर एक व्यक्ति में हर एक पृत्वी के कण में अनुरेण में भगवान ने कुद ने अपना अविश्कार किया है अपना चन्म लिया है और उसका बहुत बड़ा उद्दिश रहता ह इस दुनिया में कुछ भी नहीं है तो जब हम आधुनिक यूग का विचार करते हैं तब दुसरा अध्याय हमारे सामने दो मुख्य बातें रख रहा है एक वो रखता है कि उपभोगता वाद या आधुनिकी करण या वैश्वी करण ये मनुष्यका धर्मन नहीं है मनुष्यका धर्म जो सनातन है जो टिकने लायक है जो जीवन के आधर्ष मुल्य है उनको टिकाना अपना काम है तो एक मुल्य जो पूरी शुष्टी जीवन के लिए बहुत ही महत्वका है वो उन्होंने बताया है सैयम भोग की अपेक्षा सैयम और दूसरा सिद्द अंतर जो उन्होंने बहुत बड़ा दूसरी रद्द है में बताया है योगिग्य कार्म कर्म से तत कि उतमर्ज को करना है उसमें से बाहर का फल आए नाये प्रकृति के ऊपर नीरम करती है मनुष्य कर्म नहीं करता कि प्रकृति की मदद म्या प्रकृति की सहायता से या घगवान की इच्छा से जो होता है यसो होता है पर प्रायत्ना हमको जो करना है उसमें फल की अपष्यान नहीं रखनी है और अपनी बुद्धी खुद्ध 오른 दिक समा बनाने की पूशिस करने बुद्धि का सायाना प्राप्त करना कर्मों का उद्देश होना चाहिए और अपने सभी कर्मों का पद्दत ही होनी चाहिए संयम की इस प्रकार से दूसरा है आज के हमारे यह अधुनी की करण और उपने उनको ने उनका कर्तवी दिया है उसके बाद उनको स्थिति सहय अग्नियाहा प्रजाहा शुष्ट्वा प्रियावरन है और ब्रह्मांड के कई ही शक्तियां है कि जो इस अब को दारण करने मदद करती है तो इसलिए उनसारी शक्तियों को भी इसलिए कर्मा अखंड करिए, परंथो कर्मा करते करते करते, अंदर से कुछ ऐसा साध लीजिए, जैसे आप पूरी प्रकृती और पूरे मानो जाती के साथ एक रूप हो जाएं रुदय से आप एक हो जाएं ऐसा कुछ आप करिए हम काम भी करते हैं जो काम करने के गलत तरीके हैं उनको बाद सही अगर आप काम करोगे तो आपका कर्म कर्म यूग और उसका कोई अहंग नहीं लगेगा इसके लिए तीसरे और चोथे अध्याय में भगवान ने आग्याई दिये कुछ कि अत्यां तो प्रसंद वृत्ति से काम करो अच्छी तोहता से पोंच डालते जाओ जैसे हम मांटे सोरी से लेकर मैट्रिक या बी एमे तक जो भी पढ़ते हैं उसमें हम अनेक प्रकार के गणित पढ़ते हैं अनेक नोट तों लेकिन आखिर में जब डिगरी हाथ में आ जाती है तब उन नोटों का या उन बोडों का कोई अध्या नहीं इस तरह से ग्यान ज आज के संदर्व में बात करके हम जो भी काम करते हैं उससे जगत का नुकसान हो नहों हमारा अपना नुकसान होता है जगत का नुकसान करने के ताकत मनुश्य में नहीं है में ऐखो चुट पर हम अपना नुक्सान करें तो उसको भगवाण नहीं संबाड सकता है इसलिए जगत का नुक्सान करने का सोच बीना अपना कल्यान करने का सोच करने सारा काम करना है 50 जिजाय में जो अकर्मधशा का वर्णन किया है सच्चेश में नम्रता आने से अंत में जाकरके वो अकरम कितना प्रवाण करता है और किस प्रकार से नितृत्वा निर्मान करता है यह पांच्वे अध्याय का मेंसेज है चटे अध्याय में एक बहुत नया दालान खोला जाता है कि मनुष्यक्य के लिए वो चोटे-चोटे संकल्पों से चोटे-चोटे कदमों से हम निर्शा को नकार अत्मक्ता को अगर हटा सकें तो अपने में ये अकर्म की जो शक्ती जातों पूई थी उसका उप्योप बड़ी दुनिया को हो सकता है और नकार अत्मक्ता के साथ जूजने के लिए अंदर के कितने प्रयोंपों करने पड़ेंगी उसको भगवान ने दिहाने यूप कहा है और कर्म में आना सकती, विश्यों में भी रखती, संकल्प विकल्प में स्तिरता अगे किया है, और यह ज़रूर कहा है कि अपने अंदर ही अपना शत्रु है अ अगर अपने अपनी उंची आत्मा के द्वारा, अपने नीचे वयों को, नीचे की फैकल्पियों को अगर कंट्रूल में रख सकें, तो हम अपने परम बीत्र हो सकेंगे साथ वे अध्याय से बारावे अध्याय तक जो भक्तियोग है उसमें रुदय को कैसे विकसित कारण जो वेराइटी दुनिया में पैदा हुई है उस वो हमारे सब के खेलने के कारण है और उस सब रूप में भगवान हमारे पास है सुत्र मनी गणा इव एक सुत्र में जैसे मनी गण परवे हुए हैं ऐसे सारी दुनिया में भगवान का प्रेम पीरवे प्रेम के रास्ते जाने से हमको एक नई दुनिया दिखती है जो हिंसा के रास्ते जाने से नहीं दिखती है इसलिए परिवतन करने के लिए भी और पराक करने के लिए भी इंशा का रास्ता त्याग करके प्रेम के रास्ते प्रेम का पंथ है न्यारा सब इस इमानदारी और नइतिक ताकि बहुत बड़ी बहार इस देश में आनी चाहिए इस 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 कि है अधियो आप वीडियो का उप्यों करते हैं तो साउंड और शब्द दो चीजों को साथ लेके चलते हैं वैसे हमारे ड्रीम्स हमारे हमारी स्मृति सब खले टूट तो हमको कोई रूप तो इन दो फैकल्टीज को ज्यानेश्व महराद अपनी वानी पर शब्द शक्ति को जीतना सबसी पहली बात है और हर एक गलत शब्द को आप अच्छे शब्द से जीच सकते हैं फ्रसया में ृस्त you में स्थित थे उएंअ जीट को आप मौर्वर्फुल है ऑपने आर्थिक ए राजनाईटिक यह साहिति प्रेमी है इतना होते हुए हम चाहते हैं कि वह बगवान हमारे साथ पकट हो जाए उसका दर्शन करें और हमारे पास एक मजूर आता है एक गरीब आजमी आता है तो उसको हम अपने जैसे नहीं मान सकते हैं जो एक जो अंतर हमारे और भगवान के बीश में है उस एक अंतर को अगरा अपन लागना चाहते हैं तो हमारे रुदाश्व तो कम से कम हमने अपने सारे जीवों के साथ चुहे के साथ भी हमारा कोई अंतर नहीं मानना चाहिए आज कल का विज्ञान ता है कि डिये ने के तरों दुरुष्टी से देखें तो चुहा मनुश्य के जैसा है सिक्का है जिसमें मेरे पास पूरा चित्र है विनोबाजी ने विभूती इता परोचन में इतना काव्य में बना दिया है कि हर एक चीज में भगवान देखना इतना हर एक चीज में भगवान देख सकते हैं तो मनुश्य के साथ विधा कर रहा है आज सबसे बड़ी समस्या इंदुस्तान के पास कोई है या दुनिया के पास कोई है तो बेदभाव की और कौमी एकलास की है कौमी एकलास के लिए प्रतिबंधर उदय यानि विभूतियों कैसे काम करता है उसके लिए बगवान एक चीत रही दिया है दर्शन दिया है अर्जुन को कि जिसमें कि पर अश्र कर जाने वाले प्रकाश और प्रभाव जहां है उसका नित्रुत्व लेकर के हमको आगे बढ़ना है तो ग्याराव अध्याई नित्रुत्व का अध्याई है बगवान सबका नित्रुत्व है अर्जुन को कहते हैं कि तुम भी निमितित्व कि मुझे जो करना है सो करने सहाय करो नियां कि 12 अध्याई थे भक्ती से भक्तव बनने तक न्यूंप केवल शरीर के लिए काम करते शरीर के लिए मौज मजा, शरीर के लिए सुविदा, शरीर के लिए गति मानता, सब शरीर के लिए, वाणी है, संकल पर शक्ति, कब समय देंगे, तो ये तेरा वाध्या कहते हैं कि शरीरात प्रवरुहेत, अन्यथा समस्कारा संभवा, क्लिष्ट जीवितम्च, हमारा जीवन के पीछे पड़े हैं, और हम अपनी अपनी आत्मा की उन्नती को भूल गए हैं, चौदाव अध्या कहता है कि मात्रत तीन तो गुण है दुनिया में, कर्मा करके आलस को जीत लो, तो तमोगुण को जीत लिया, भक्ति करके उसके अहंकार को और फल को जीत लो, तो आपने रजोगुण को जीत लिया, और ध्यान करके सात्विक्ता का भी अहंकार छोड़ दिया, और सात्विक्ता में हमेशा के लिए काशाष्तिरता सवख्य में अगर हम लीन हो जाएं तो हम ब्रह्मनिर्वान तक सत्वर रज तमा, तमा से सत्व में जाना, सत्व में से रजो में जाना, रजो में से सत्व में जाना, सत्व में से अधिक सत्व में जाना, और अंत्य में यह शांति पाने का एक मात्रह रस्ता है, जिहाए में भगवान ने बहुत बड़ा समन्वे कि आहिन पंद्रह अध्याओं का, और कहा है कि परिवर्तन की और प्रतिकार की स्वेष्ट जो भी काम करने वाली शक्तियां है उनको समझ करके आपको आपका विज्ञान तो पहले अधर्म का निवारण करना अधर्म का निवारण आतंकवाद के विरोध से होगा जाहिर हीत के जितने करने क्या विश्वसनियत वह यग्या दान और तप तीन के द्वारा बहगवान ने बताया है तीनों के विश्थार में जाने को अपने अभी समय नहीं है करूना का कोई कारिया वह बंचेट करने के लिए रासु और अठावे अध्याय में करते हैं कि मैंने जो वर्णव विवस्ता की है जगत के लिए पूरे जगत के लिए कल्द्यान की कामना करना और चोटे से भगवान बनने की कोशिश करना है चोटे से नेता बनने की अकाइब करने को वो कांटाओं भरा रास्ता है कि है व्हकते पर निकलने के लिए हमको हजारों घ़ Mümbels भ को आर या कि कल्यान से बरा है इसलिए हम लोगों के बीच विवेकानन जी ने कहा था वेसे विनोबा जी और गांधी ने भी कहा था हजारों हजारों लोग जब सुरक्षा के रास्ते से निकल करके पराक्रम के रास्ते पर निकलेंगे सिक्यूरिटी को छोड़ करके अडवेंजर के तरफ निकलेंगे